हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? तो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं cash flow statement अर्थात रोकड़ बहाव विवरण। तो रोकड़ बहाव विवरण एक वित्तीय अवधि के दौरान व्यवसाय में रोकड़ के आगमन और रोकड़ के बहिर्गमन के कारणों को बताता है। यह ठीक वैसे ही है जैसे प्राप्ति भुगतान खाता होता है, जो बताता है कि किन मदों पर हमने रोकड़ का प्रयोग किया है और कहां-कहां से हमको रोकड़ की प्राप्ति हुई, अर्थात रोकड़ का आगमन कहां से हुआ है और कहां रोकड़ का बहिर्गमन हुआ, अर्थात रोकड़ का प्रयोग किन मदों पर किया गया है। तो बच्चों, अब हम देख लेते हैं कि cash flow statement बनाने की जो विधियां हैं वह दो हैं, एक डायरेक्ट मेथड है और दूसरी इनडायरेक्ट मेथड है। तो बच्चों, आज के वीडियो लेक्चर में हम सिर्फ इनडायरेक्ट मेथड को पढ़ेंगे। तो इसके लिए एक हम क्रियात्मक सवाल हल करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि किस प्रकार से इनडायरेक्ट मेथड में cash flow statement बनाया जाता है। तो बच्चों, इसके लिए हम एक सवाल हल करते हैं और सवाल कुछ इस प्रकार से है कि संध्या लिमिटेड की वित्तीय सूचनाएं निम्न दी हैं और सूचनाओं में दिया गया है चिट्ठे, दो चिट्ठे दिए गए हैं, गत वर्ष का चिट्ठा और चालू वर्ष का चिट्ठा। एक ही प्रारूप में दोनों चिट्ठे दे दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं दायित्व पक्ष में। दायित्व पक्ष में अंश पूंजी दी गई है और अंश पूंजी जो गत वर्ष में सत्तर हजार की थी, चालू वर्ष में बढ़कर अस्सी हजार की हो गई है। तो ये वृद्धि क्यों हुई है? क्या हमने अंशों का निर्गमन किया है? यदि अंशों का निर्गमन किया है, कैश के बदले किया गया है, तो इससे कैश का इनफ्लो होगा। दूसरा है संचय, संचय में भी वृद्धि हो रही है। लाभ हानि खाते का शेष दिया गया है, इसमें भी वृद्धि हो रही है। लेनदार जो कि चालू दायित्व माने जाते हैं, ठीक है, और इनमें कमी हो रही। दीर्घकालीन ऋण, दीर्घकालीन ऋण में कमी हो रही, जो बीस हजार के थे अब चालू वर्ष में कुछ भी नहीं है। करों के लिए प्रावधान आठ हजार पांच सौ से बढ़कर आठ हजार सात सौ हो गया है और दोनों पक्षों का, सॉरी, दोनों का योग दिया गया है, गत वर्ष का और चालू वर्ष का। अब हम देखते हैं संपत्ति पक्ष में क्या दिया गया है। तो संपत्ति पक्ष में पहले नंबर पर दी गई है ख्याति। गत वर्ष में कोई ख्याति नहीं थी, लेकिन चालू वर्ष में ख्याति है दो हजार पांच सौ। इससे पता चलता है कि चालू वर्ष में हमने ख्याति का क्रय किया होगा, ठीक है। फिर लिखा है भवन, भवन के मूल्य में कमी हो रही है। तो भवन के मूल्य में कमी के दो कारण हो सकते हैं, या तो भवन का विक्रय किया गया है या भवन पर ह्रास लगाया गया है। तो ह्रास यदि लगाया गया होगा तो इसको हम जो संचालन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह की गणना है उसमें हम नॉन कैश आइटम मानेंगे, और यदि इसको बेचा गया है, बिक्री हुई है, तो इसको हम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज के अंतर्गत सेल ऑफ फिक्स असेट्स के नाम से इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में लिखते हैं। तो बच्चों यहाँ पर जैसा भी हम मानेंगे उसका नोट प्रश्न में लिख देंगे, लेकिन यहाँ पर राशि बहुत थोड़ी सी कम हो रही है तो इसे हम ह्रास मान के ही सवाल को हल करेंगे। फिर लिखा गया है संयंत्र, संयंत्र जो कितने का है, चालीस हजार का, बढ़कर कितना हो गया है, पैंतालीस हजार। यह जो वृद्धि है ये बता रही है कि हमने संयंत्र का क्रय किया है। स्कंद दिया गया है, स्कंद के मूल्य में कमी है, स्कंद चालू संपत्ति होते हैं, ठीक है, और देनदार भी चालू संपत्ति होते हैं, बैंक और रोकड़ भी चालू संपत्ति होते हैं। लेकिन हम cash flow statement बना रहे हैं हमको, तो बैंक और रोकड़ को चालू संपत्ति की लिस्ट से भी बाहर रखा जाता है, क्योंकि हम cash flow statement में कैश की ही गणना कर रहे हैं, ठीक है। और कुछ अतिरिक्त सूचनाएं दी गई हैं, इन सूचनाओं के आधार पर आपको cash flow statement बनाना है। तो नंबर एक पर लिखा गया है चुकाया गया लाभांश सात हजार रुपये था, तो हमने लाभांश का भुगतान किया है, डिविडेंड पेड किया है सात हजार का। वर्ष के दौरान आठ हजार रुपये कर के लिए प्रावधान किया गया है और प्लांट पर पांच हजार रुपये ह्रास लगाया गया है। तो इन सूचनाओं के आधार पर बच्चों हमें cash flow statement बनाना है। तो बच्चों बना लेते हैं हम cash flow statement. तो सबसे पहले cash flow statement में हमको cash flow from operating activities को लिखना है। इसके बाद हमको cash flow from investing activities की गणना करनी है और फिर तीसरे नंबर पर हम गणना करेंगे cash flow from financing activities, क्योंकि हम जानते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तीन के अनुसार अब cash flow statement बनाने के लिए हमको उसकी गतिविधियों को, जो व्यापार की गतिविधियां हैं, उनको तीन भागों में बांटना पड़ता है। पहला संचालन क्रियाएं, दूसरा विनियोग क्रियाएं और तीसरा वित्तीय क्रियाएं। तो पहले हम लिख लेते हैं संचालन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह। तो प्रारूप बना लेते हैं, राशि के लिए यहाँ पर दो कॉलम बना लिए जाएंगे। तो राशि के लिए दो कॉलम और सबसे पहले लिख लेंगे हम ए नंबर पर संचालन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह, अर्थात cash flows from operating activities. इसमें सबसे पहले लिखा जाता है नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स, कर के पूर्व का लाभ। तो क्या बच्चों प्रश्न में हमको कर के पूर्व का लाभ दिया गया है? हमने पूरे प्रश्न का अध्ययन कर ली चुके हैं और हमने पाया है कि कर के पूर्व का लाभ तो दिया नहीं गया है, तो हमें कर से पूर्व के लाभ की गणना करनी होगी और इसके लिए हम सहारा लेंगे लाभ हानि खाते का। लाभ हानि खाते का शेष दिया गया है तो पहले हम चालू वर्ष के लाभ हानि खाते शेष लिख लेंगे, फिर गत वर्ष के शेष को घटा देंगे, जो अंतर की राशि होगी उसमें कुछ समायोजन को हम लिख देंगे। समायोजन कौन कौन से होंगे? यदि सामान्य संचय में हस्तांतरण किया गया है तो इसे जोड़ा जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार से अगर किसी प्रकार का लाभांश का भुगतान किया गया है तो उसे भी जोड़ा जाएगा। और किसी प्रकार से यदि हमने कर के लिए प्रावधान में कोई राशि हस्तांतरित की है तो उसको भी जोड़ लिया जाएगा। तो बच्चों हम यहाँ पर अब सवाल को हल कर लेते हैं। सबसे पहले लिखते हैं हम Balances of profit and loss current year, जो कितना दिया गया है 8,800। इसके बाद बच्चों हमको लिख देना है balances of profit and loss account previous year, ठीक है। तो प्रीवियस कर दिया गया था 8,500, गत वर्ष का 8,500 शेष दिया गया है, तो अंतर की राशि निकल के आ जाती है 300। अब इसमें हमें कुछ मदें जोड़ देनी है। कौन कौन सी मदें जोड़ देनी है? जो कि हमने सामान्य संचय में हस्तांतरण किया है तो उसको हम जोड़ देंगे। तो जोड़ देते हैं सामान्य संचय, संचय में हस्तांतरण हो रहा है क्या? जी हाँ, गत वर्ष की राशि 10,000 थी और चालू वर्ष में बढ़कर हो गई है 12,500, अर्थात हमने लाभों को सामान्य संचय में हस्तांतरित कर दिया गया है। कितने का हस्तांतरण किया है? 2,500 का। तो बच्चों यहाँ लिख देते हैं हम ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व 2,500। इसके बाद अगर किसी प्रकार का डिविडेंड पेड किया गया है, ठीक है, या प्रपोज डिविडेंड है तो उसको लिख देंगे। तो इस प्रश्न में अगर आप देखेंगे तो यहाँ लिखा गया था चुकाया गया लाभांश 7,000, तो इसको हम यहाँ लिख देंगे डिविडेंड पेड, कितने का? 7,000 का। और देख लेते हैं आगे, हमने कर के लिए जो प्रावधान है वह 8,000 हस्तांतरित किया है, तो वह भी लाभ से हस्तांतरित किया गया होगा। तो हम अब लिख देते हैं transfer to provision for tax, कितने का? 8,000 का। इसके बाद हम दोनों पक्षों का, सॉरी दोनों अभी इन सभी राशियों का जोड़ कर लेंगे और जोड़ आ जाता है हमारा कितना आ रहा है 17,800। यह हो जाएगा नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। अब नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स में सबसे पहले जो हम होते हैं नॉन कैश आइटम को जोड़ देते हैं और ऑपरेटिंग जो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होते हैं उनको भी जोड़ देते हैं और जो नॉन ऑपरेटिंग इनकम होते हैं उनको घटा देते हैं। तो बच्चों अब हम कुछ मदों को जोड़ घटा लेते हैं। कौन कौन सी? नॉन कैश आइटम को जोड़ेंगे, नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को जोड़ेंगे, नॉन ऑपरेटिंग इनकम को घटा देंगे। ठीक है, तो बच्चों हम सवाल में देख लेते हैं कि कौन कौन से नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस और नॉन कैश आइटम दिए गए हैं। तो सबसे प्रमुख जो नॉन कैश आइटम होता है वह होता है डेप्रिसिएशन, जो प्लांट पर कितना लगाया गया है 5000 का। और हमने पहले पढ़ा था यह भवन के मूल्य में भी कमी आ रही है और जिसे हम ह्रास मानेंगे और ह्रास को लिख देंगे कहां पर, आपके Cash flow statement में cash flows from operating activities के अंतर्गत। तो लिख देते हैं एड डेप्रिसिएशन ऑन प्लांट और डेप्रिसिएशन ऑन बिल्डिंग। तो डेप्रिसिएशन ऑन प्लांट है 5000 और डेप्रिसिएशन ऑन बिल्डिंग है 4000 का। इसके बाद यदि किसी प्रकार का नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हुआ है या नॉन ऑपरेटिंग लॉसेस हुए हैं तो उनको भी जोड़कर लिख दिया जाएगा। तो बच्चों हमको सवाल को बड़े ध्यानपूर्वक पढ़ते जाना है, ऐसी कोई मद होती है तो उसका लेखा हमको कर देना है। तो बच्चों इस प्रकार से और कोई मद यहाँ पर नहीं दी गई है। ठीक है, तो बच्चों हम इसको हल कर देंगे और राशि निकल के आ जाती है छब्बीस हजार आठ सौ।
बच्चों, अब इसमें हम देखेंगे जो वर्किंग कैपिटल चेंज हो रहा है, अर्थात चालू संपत्तियों में और चालू दायित्व में जो परिवर्तन हो रहा है, अर्थात चालू संपत्ति और चालू दायित्व में जो कमी वृद्धि हो रही है, उसके कारण cash flow किस प्रकार से परिवर्तित होता है। इसमें पहले कुछ मदों को जोड़ दिया जाता है और जोड़ने के लिए मैंने बच्चों आपको बताया है कि सबसे पहले आपको सिर्फ एक ही मद को याद रखना है कि चालू संपत्तियों में कमी को जोड़ना है, ठीक है। उसी के आधार पर आप चालू संपत्तियों में वृद्धि को घटा देंगे और चालू संपत्ति चालू दायित्व अपोजिट होते हैं एक प्रकार से, तो चालू दायित्वों में जो कमी होगी उसको घटाएंगे और चालू दायित्वों में वृद्धि को जोड़ लेंगे। तो बच्चों हम सवाल को देखते जाते हैं और यहाँ पर लिखते जाते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम डिक्रीज इन करंट असेट्स को जोड़ेंगे। तो बच्चों हम सवाल में देख लेते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी चालू संपत्तियां हैं जिनमें कमी आ रही है, उनको जोड़ना है हमको। तो यहाँ पर देख लेते हैं चालू संपत्तियां प्रश्न में कौन-कौन सी दी गई हैं। एक स्टॉक दिया गया है और एक डेटर्स दिया गया है। तो स्टॉक में भी कमी है और डेटर्स में भी कमी है, तो दोनों को जोड़ लिया जाएगा। तो यहाँ पर हम जोड़ लेते हैं डिक्रीज इन स्टॉक कितने का, ये है आठ हजार की कमी है और डिक्रीज इन डेटर्स में छह हजार की कमी है। इसके बाद बच्चों और कोई चालू संपत्ति प्रश्न में नहीं दी गई है जिसमें कमी और वृद्धि हो रही हो। अब हम बात करते हैं दायित्वों की। तो दायित्वों में एक लेनदार दिए गए हैं, एक ही मद है लेनदार की और लेनदारों में आ रही है कमी, क्रेडिटर्स में कमी, डिक्रीज इन क्रेडिटर्स, जिसको घटाया जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर हम लिख लेते हैं लेस डिक्रीज इन क्रेडिटर्स और राशि कितनी है, चार हजार की कमी हो रही है। तो बच्चों अब इस कमी वृद्धि को हम जोड़ लेते हैं, हल कर लेते हैं। तो जो कोष्टक में मद लिखी है उसको घटाया जाता है, तो इसको हमने हल किया तो हमारी राशि निकल के आती है छत्तीस हजार आठ सौ। अभी हमारा cash flow from operating activities नहीं निकली है, इसमें से हमको एक मद और घटानी है जो है कि टैक्स। तो यहाँ हम घटा देते हैं इनकम टैक्स पेड, और जिसका पेमेंट कितना किया गया है इसकी हमको अब गणना करनी पड़ेगी। ठीक है, तो प्रश्न में हम देख लेते हैं बच्चों क्या लिखा गया था। कर के लिए प्रावधान था आठ हजार पाँच सौ का और चालू वर्ष में जो प्रावधान बढ़ गया है वह हो गया है आठ हजार सात सौ का, दो सौ की वृद्धि हुई है। यह क्या हुई है यह हमको देखना होगा। वर्ष के दौरान आठ हजार रुपये कर के लिए प्रावधान किया गया है, अर्थात पहले से प्रावधान हमारे पास आठ हजार पाँच सौ का था, आठ हजार का और प्रावधान कर दिया तो हमारे पास प्रावधान में राशि हो जाती है सोलह हजार पाँच सौ की। उसमें से आठ हजार पाँच, आठ हजार सात सौ को हम घटा देंगे तो हमको जो अंतर की राशि है वह ज्ञात हो जाएगी जिस टैक्स का हमने पेमेंट किया है। तो बच्चों हम टैक्स पेमेंट की गणना कर लेते हैं प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट बनाकर। तो प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट का जो बैलेंसेस है वह क्रेडिट शेष होगा। क्रेडिट में हमने लिख दिया बाय बैलेंस बीडी।
जो है आठ हजार पाँच सौ, तो हमने लिख दिया आठ हजार पाँच सौ। अब बच्चों हमने कर के लिए प्रावधान किया है आठ हजार का, इसे हम पुनः क्रेडिट पक्ष में लिख देंगे by profit and loss account आठ हजार, और अंतिम शेष जो दिया गया है उसको हम डेबिट साइड लिख देंगे टू बैलेंस सीडी आठ हजार सात सौ रुपये। दोनों पक्षों का अब हम योग कर लेते हैं और योग आ रहा है सोलह हजार पाँच सौ। यह सोलह हजार पाँच सौ क्रेडिट पक्ष का योग अधिक है, अंतर की राशि को हम डेबिट में लिख देंगे और जो अंतर की राशि है वह है इनकम टैक्स पेड की है, जिसको हम लिख देंगे टू बैंक अकाउंट। कितनी राशि निकल के आ रही है? सात हजार आठ सौ, अर्थात हमने वर्ष के दौरान सात हजार आठ सौ का टैक्स पेड किया है। तो इसे हम लिख देंगे कहां पर? प्रोविजन फॉर टैक्स, अर्थात टैक्स पेड की राशि को लिख देंगे cash flow statement में इनकम टैक्स पेड सात हजार आठ सौ, और इसको हम घटाने के बाद जो राशि आएगी उसे हम राशि वाले कॉलम में लिख देंगे, जो निकल के आ रही है उनतीस हजार, और यह उनतीस हजार हमारी cash flows from operating activities है, अर्थात संचालन क्रियाओं से जो कुल राशि का cash flow हुआ है, इनफ्लो के रूप में हुआ है, वह है उनतीस हजार। यदि यह माइनस में आती अर्थात कोष्टक में लिखा जाता तो ये आउटफ्लो कहलाता। तो बच्चों हमने पहली एक्टिविटीज अर्थात ऑपरेटिंग एक्टिविटीज से cash flow की गणना कर ली है। अब बच्चों आगे हम सवाल को हल करेंगे और बी नंबर पर लिखेंगे cash flow from investing activities. तो लिख लेते हैं number B, cash flows from investing activities. तो बच्चों सवाल में किस प्रकार की कौन-कौन सी इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज हुई है वह हम सवाल में देख लेते हैं। तो बच्चों इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज में संपत्तियों का क्रय या संपत्तियों का विक्रय, विनियोगों का क्रय और विनियोगों का विक्रय आता है। तो बच्चों इस प्रश्न में अगर अतिरिक्त सूचनाओं को देखें तो यहाँ पर यह नहीं लिखा गया है कि कोई संपत्ति हमने क्रय की है या विक्रय की है। तब हम बैलेंस शीट की ओर जाएंगे और बैलेंस शीट में देखेंगे यहाँ पर लिखी गई है गुडविल। ठीक है, गुडविल जो होती है वह एक स्थायी संपत्ति है और इसमें वृद्धि हो रही है, अर्थात हमने गुडविल का क्रय किया है। भवन के मूल्य में कमी है जिसे हमने ह्रास के रूप में लिया है और इसे हमने ऑपरेटिंग एक्टिविटीज में ह्रास के रूप में लिख दिया है। संयंत्र है, संयंत्र कितने का है? संयंत्र लिखा गया है चालीस हजार का। और बच्चों देखो इस संयंत्र पर पांच हजार का ह्रास लगा था तो घट के कितना हो गया ये पैंतीस, ठीक है। और अब कितना है पैंतालीस हजार। ये दस हजार की वृद्धि कैसे आई? ये दस हजार की वृद्धि है कि हमने प्लांट का संयंत्र का क्रय किया है, अर्थात हमको दो मदें मिल गई यहाँ पर, एक ख्याति का क्रय और एक संयंत्र का क्रय। इसके अलावा और मुझे कोई मद समझ में नहीं आ रही है जो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज की हो, ठीक है। तो इन दो मदों को लिख लेते हैं। तो लिख लेते हैं हम, सबसे पहले लिखेंगे परचेस ऑफ प्लांट, कितने का प्लांट का परचेस किया है इसकी हम गणना ही कर लेते हैं। तो प्लांट अकाउंट में सबसे पहले हम लिख लेते हैं टू बैलेंस बीडी, क्योंकि प्लांट एक संपत्ति है, संपत्ति का डेबिट शेष कितना लिखा है चालीस हजार, इसमें से ह्रास लग गया है पांच हजार, तो लिख देते हैं बाय डेप्रिसिएशन अकाउंट पांच हजार। और इसका अंतिम शेष कितना दिया गया है, बाय बैलेंस सीडी दिया गया है पैंतालीस हजार। अब हम दोनों पक्षों का योग कर लेंगे, ठीक है, और योग लगा आ रहा है पचास हजार, और जबकि डेबिट का योग कम है, तो अंतर की राशि किसकी है, यहाँ पर हमने प्लांट का क्रय किया तो लिख देंगे टू बैंक अकाउंट दस हजार। तो इस प्रकार से बच्चों हमने परचेस ऑफ प्लांट की गणना कर ली है। तो लिख लेते हैं परचेस ऑफ प्लांट दस हजार, और गुडविल में ढाई हजार की वृद्धि है तो परचेसेस ऑफ गुडविल दो हजार पांच सौ। इसके बाद दोनों का हम योग कर लेते हैं तो निकल के आता है बारह हजार पांच सौ। ये कोष्टक में आए हैं अर्थात माइनस में है, अर्थात ये आउटफ्लो हुई है कैश, क्योंकि हमने परचेस किया है तो कैश बाहर गई है। तो ये कोष्टक में जो लिख रहे हैं ये दर्शा रहा है कि यह राशि आउटफ्लो हुई है। तो बच्चों हमने cash flow from operating activities की गणना कर ली है, cash flows from investing activities की गणना कर ली है। अब तीसरे नंबर पर हम करेंगे cash flow from financing activities की गणना। तो नंबर सी पर लिख लेते हैं cash flow from financing activities. इसमें कौन कौन सी एक्टिविटीज आती हैं, issue of share, issue of debenture, redemption of debenture, repayment of loan, ठीक है, और डिविडेंड पेड और डिविडेंड पेड के अलावा इंटरेस्ट पेड भी यहीं पर आता है। तो बच्चों ऐसी कोई मद होगी तो उसे हम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में लिख देंगे। तो बच्चों सवाल में हम देख लेते हैं, सबसे पहले अतिरिक्त सूचना में लिखा जाता है चुकाया गया लाभांश, तो ये फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में आएगा, तो यहाँ लिखेंगे हम पेमेंट ऑफ डिविडेंड, ठीक है। इसके अलावा अंश पूंजी में भी वृद्धि हो रही है, यह अंश पूंजी में वृद्धि जो है वह मानी जाएगी कि कैश में हुई है, तो इसको हम कहाँ लिखेंगे, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में लिखेंगे। कितने की वृद्धि हो रही है, सत्तर हजार से बढ़कर अस्सी हजार हुई, अर्थात दस हजार की वृद्धि है। तो ये दस हजार क्या है, इशू ऑफ शेयर, हमने शेयर इशू किए होंगे तब तो अंश पूंजी में वृद्धि हुई है। और एक और है यहाँ पर दीर्घकालीन ऋण, लॉन्ग टर्म लोन, कितने का, बीस हजार रुपए का। तो बीस हजार का लोन था, अब नहीं है तो कहाँ गया, रिपे कर दिया होगा हमने, चुकता कर दिए, तो ये आ जाएगा। ये तीन मदें निकल के आई हैं, तो इन तीन मदों को हम लिख लेते हैं। सबसे पहले लिखते हैं इशू ऑफ शेयर, कितने का? दस हजार का इशू ऑफ शेयर हुआ है। Repayment of long term loan कितने का हुआ है? बीस हजार का हुआ है, कोष्टक में लिख दिया। और डिविडेंड पेड हुआ है तो पेमेंट ऑफ डिविडेंड लिख दिया, कितने का? सात हजार का। और इसको हमने हल कर लिया। तो हल करने के बाद आती है सत्रह हजार, कोष्टक में आएंगे क्योंकि बीस और सात सत्ताईस संख्या बड़ी है और दस हजार छोटे हैं, तो कोष्टक का निशान आएगा। और अब इस प्रकार से हमने तीनों एक्टिविटीज की गणना कर ली है, cash flow from financing activities, cash flow from investing activities, और इससे पूर्व हम cash flow from operating activities की गणना कर चुके थे। तो बच्चों अब हम तीनों को हल कर लेते हैं। तो यहां पर आप देखिएगा कि हमने यहाँ क्या लिखा था, ये आया था उनतीस हजार, ठीक है, प्लस के आए थे, और यहाँ और इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज से कितना है बारह हजार पाँच सौ और सत्रह हजार, तो दोनों का जोड़ हो जाता है उनतीस हजार पाँच सौ। और वहां पर अभी हमने देखा था उनतीस हजार है, तो राशि आएगी ए बी और सी की, वह निकल के आ रही है पाँच सौ, जो आएंगे माइनस के, अर्थात कोष्टक के अंतर्गत, अर्थात पाँच सौ आउटफ्लो हुए हैं। इसे हम कहेंगे क्या, decrease, net decrease in cash and cash equivalent. अब इसमें हम कैश जो है जो ओपनिंग में थी अर्थात बिगिनिंग, तो यहां लिखेंगे हम cash and cash equivalent at the beginning, जो कितनी दी गई है प्रश्न में, प्रश्न में हम देख लेते हैं कि कैश कितना दिया गया था हमारे पास ओपनिंग में, ये बत्तीस सौ और ये आठ सौ, टोटल कितना हो जाता है, यह हो जाता है हमारा चार हजार का। तो हम यहाँ लिख देते हैं चार हजार। अब इनको हल कर लेंगे तो एक माइनस की एक प्लस की संख्या आएगी, प्लस की कितने आ जाएंगे घटने के बाद, ये आ गए तीन हजार पांच सौ। यह कौन सी कैश होगी, कैश एट द एंड, तो cash and cash equivalent at the end आ गया तीन हजार पांच सौ, जो हमारे चिट्ठी में दिए गए कैश बैलेंस, अंतिम कैश बैलेंस के बराबर होगा। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं क्या प्रश्न में इतना ही अंतिम शेष दिया गया है। ये दिया है दो हजार तीन सौ और एक हजार दो सौ, अर्थात दो हजार और तीन हजार हो गए और तीन हजार पांच सौ, और यही राशि यहाँ पर आई है तीन हजार पांच सौ। तो बच्चों अब हमने cash flow statement बना लिया है। बच्चों cash flow statement में हमने क्या देखा कि इसमें हम जो एक्टिविटीज है उसको तीन भागों में बांट लेते हैं, एक ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, एक इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज और एक फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। ठीक है, तो इन तीनों को जो हम हल करते हैं तो बाद में हमको एट द एंड जो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है वह प्राप्त हो जाता है, जो अंतिम रोकड़ और रोकड़ तुल्य है वह हमको ज्ञात हो जाता है। बच्चों इस प्रकार से cash flow statement indirect method से बनाया जाता है अकॉर्डिंग टू ए एस थ्री।